Kashmir में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। श्रीनगर समेत कई ऊंचाई वाले इलाकों में तापमान माइनस से नीचे दर्ज किया जा रहा है। श्रीनगर में न्यूनतम तापमान शून्य से चार दशमलव चार डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया, जबकि पहलगाम में ठंड का प्रकोप जारी है। बीती रात पहलगाम में तापमान minus six point three degree Celsius रहा। वहीं गुलमर्ग में तापमान माइनस फोर पॉइंट फोर डिग्री दर्ज किया गया। ख्याल रहे कि आज रात से ChillaiKalan का आगाज होगा। 40 दिनों तक Kashmir में बेहद कड़ाके की सर्दी पड़ने वाली है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सरोज कफील हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारियों के साथ इसी खबर पर जुड़ गए हैं। सरोज, Kashmir में कड़ाके की ठंड पड़ रही है, ChillaiKalan की आज रात से शुरुआत हो रही है, अगले 40 दिन मुश्किलों भरे रह सकते हैं। सरोज।
बिल्कुल बिल्कुल जैस्मिन, सही कहा आपने। ChillaiKalan जो है इस वक्त आज रात को स्टार्ट होगा और जब हम ChillaiKalan की बात करते हैं तो हार्श चालीस दिन जो होते हैं Winter के वो स्टार्ट हो जाते हैं। पहले ChillaiKalan का एक महीना रहेगा। बेसिकली जो ChillaiKalan होता है इसको तकसीम किया जाता है तीन हिस्सों में। एक ChillaiKalan होता है चालीस दिन का, उसके बाद चिले खुर्द होता है जो बीस दिन का होता है और उसके बाद चिले बच होता है। बच मतलब जो हम एक बच्चे को कह सकते हैं वो दस दिन का होता है।
हम्म।
तो इसमें वेरिएशन रहती है। जो ChillaiKalan के जो चालीस दिन है ये काफी ज्यादा हार्श रहेंगे। आज रात से स्टार्ट हो गए और इस वक्त भी आप जो दृश्य देख पा रहे हैं, हम ठीक डल पे खड़े हैं। काफी सारी धुंध होती है इस वक्त सुबह सुबह। टेम्परेचर्स की बात करें तो जैसा अभी आपने कहा माइनस फोर पॉइंट फोर रिकॉर्ड किया गया श्रीनगर में, पहलगाम में माइनस सिक्स पॉइंट थ्री और गुलमर्ग में भी माइनस फोर पॉइंट फोर रिकॉर्ड किया गया है। अगर हम आपको अभी बताएं तो डल जो है हालांकि कहीं कहीं पैचेस में कहीं कहीं अभी फ्रीज हो चुका है, कंप्लीटली फ्रोजन नहीं है।
हम्म।
और अगर हम आम लोगों की बात करें या आम जो सुबह सुबह हम बात करें तो कहीं ना कहीं जो लाइफ है यहाँ पे अभी थोड़ा लेट स्टार्ट होती है और उसका कारण यही होता है कि सुबह सुबह धुंध होती है, कनेक्टिविटी इश्यूज रहते हैं, तो उस वजह से थोड़ा सा सारा जो यहाँ पे ये निज़ाम है थोड़ा सा लेट ही स्टार्ट होता है।
हम्म।
और उसके मजीद अगर हम बात करें, अगर हम इस वक्त तैयारियों की बात करें, देखिए जैस्मिन आपने देखा होगा कि एडमिनिस्ट्रेशन ने, हालांकि हमने कई बार उस पर रिपोर्ट भी किया है News18 ने और इसका भी जिक्र किया है कि किस तरीके से इस बार स्टेट ऑफ आर्ट जो Snow कटर मशीन्स है वो यहाँ पे लाई गई हैं, Snow क्लियरेंस मशीन्स जो हैं वो लाई गई हैं, ताकि ChillaiKalan के जो ये हार्श Winter है इसमें जब बर्फ भी अभी होगी तो उन डिफिकल्टीज को कैसे टैकल किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और एडमिनिस्ट्रेशन ने उसके मजीद जो एक बहुत ही मेजर इशू यहाँ पे रहता है, इससे पहले भी हमारी बात हुई है, जो यहाँ की पाइपलाइंस जो है स्पेशली वाटर पाइपलाइंस ये फ्रीज हो जाती हैं, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार आपने देखा होगा जब स्मार्ट सिटी का काम हुआ तो पीएचई डिपार्टमेंट जो है वाटर वर्क्स, उन्होंने इस बार इंसुलेटेड कहीं ना कहीं कुछ एरियाज में अभी इंसुलेटेड पाइप्स लगाई हैं जो फ्रीज नहीं होती हैं। लेकिन कफ-, काफी सारे अभी ऐसे एरियाज हैं जिनको अभी केटर करना बाकी है, जिनमें अभी भी इंसुलेटेड पाइप्स का लगाना बाकी है, ताकि जो अभी ये हार्श Winter है जो आने वाला है उसमें जो पानी की संग, जो समस्या होती है वो ना रहे।
हम्म।
जी जैस्मिन।
बिल्कुल सरोज, और ChillaiKalan से ठीक पहले अगर तापमान की बात की जाए तो अभी से सर्दी के तीखे तेवर देखने को मिल रहे हैं। श्रीनगर में माइनस फोर पॉइंट फोर, गुलमर्ग में माइनस सिक्स, पहलगाम में भी अराउंड माइनस सिक्स टेम्परेचर जा रहा है। तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है जो ये 40 दिन का रफ कोल्ड का जो सीज़न है, इसमें टेम्परेचर और ज़्यादा नीचे जा सकता है, स्थानीय लोगों को परेशानी हो सकती है। और ऐसे में this is the irony only Saroj की टूरिस्ट सीजन भी आजकल ही है, तो ऐसे में टूरिस्टों को कोई दिक्कत ना हो, ChillaiKalan का सामना वो कर सकें, तो क्या कदम टूरिज्म डिपार्टमेंट के द्वारा उठाए गए हैं या फिर स्थानीय प्रशासन के द्वारा क्या कुछ कदम उठाए गए हैं, कोई हेल्थ एडवाइजरीज उनके लिए जारी की गई हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा टूरिस्ट बर्फ का ही दीदार करने के लिए घाटी आते हैं इस पर्टिकुलर सीजन में।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखिए, जो आपका पहला सवाल है कि जो टेम्परेचर है, जाहिर सी बात है वो अभी और प्लमेट होगा और माइनस हो जाएगा आने वाले दिनों में।
हम्म।
आप देखें कि अगर हम माइनस सेवन, माइनस एट तक चला जाएगा, ये हम बात कर रहे हैं प्लेन रीजन्स की, श्रीनगर की। जब हम पहलगाम की या गुलमर्ग की जैसे आपने जिक्र किया है, वहां तो अभी और माइनस हो जाएगा, टेम्परेचर माइनस में रिकॉर्ड हो जाएगा। वो भी एक बहुत ही बड़ी समस्या है। और जैसे आपने कहा कि, आ, कि टैकल कैसे होंगे ये इश्यूज, टैकल जैसे हमने आपसे कहा कि कई सारे जो इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उनके पास एक एक्सपीरियंसेस है, उनको सीख के कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन ने कुछ तब्दीलियां लाई हुई हैं। जैसा हमने आपसे कहा वाटर वर्क्स की बात हो गई या बाकी जो ये स्टेट ऑफ आर्ट मशीन्स यहाँ पे लाई गई हैं, किस तरीके के चैलेंजेस और आने वाले होंगे इस माइनस टेम्परेचर में, एडमिनिस्ट्रेशन उसके लिए कैसे तैयार है, ये चैलेंज है। और उससे मजीद आपको एक बात बताता हूं, देखिए इस वक्त पूरे शहर में स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है, तो कई सारी जगहों पर रोड खुदे हुए हैं, खुले हैं, कई जगहों पे जो है वाटर वर्क्स का काम चल रहा है, कई सारी जगहों पे इलेक्ट्रिसिटी का काम चल रहा है। तो अगर इस वक्त अचानक से ही मैं आपको बता दूं, हालांकि अभी अगर हम 28 तक बात करें, मैं डिपार्टमेंट का कहना है कि प्लेन रीजन्स में बर्फ नहीं होगी, लेकिन इन केस बारिश होती है, बर्फ होती है, तो उस टाइम पे जो ये गड्ढे हैं या बहुत सारी ओपन स्पेसेस है, सीवेजेस इस वक्त ओपन है या जो ऑन गोइंग वर्क है, इन पे किस तरीके से काम किया जाएगा, ये एक चैलेंज रहेगा।
हम्म।
अब आ जाता हूं आपके दूसरे सवाल पे, जो आप कह रहे थे कि जो टूरिस्ट का सीजन है यहाँ पे। देखिए टूरिस्ट का क्या है कि एक पर्टिकुलर सेट ऑफ टूरिस्ट होता है जो पर्टिकुलरली विंटर्स में ही यहाँ पे आता है, क्योंकि उनको विंटर्स यहाँ पे एंजॉय करने होते हैं, भले ही Snow का मौसम एंजॉय करना होता है, तो वो चैलेंजेस मैं वो कैसे टैकल करेंगे कि वो एक एडवाइजरी हमेशा से आप देखेंगे टूरिज्म की तरफ से आती है, टूरिज्म डिपार्टमेंट की तरफ से, कि किस तरीके से आपके जो बेसिक कपड़े हैं, जो गर्मी के कपड़े, वो आप तैयार रखें, अपने साथ रखें।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, जैसा हमने आपसे पिछली बार भी कहा था, कुछ ऐसी कई सारी नई टूरिस्ट जगहें खुली हैं यहाँ पे।